सीम योगी से मिलने के लिए बहराईश की पेड़ित पहुंची और रागवेंदर कारू कर लेते हैं रागवेंदर क्या मुलाकात हो चुकी है क्या सीम की तरफ से कहा गया देखिए आज सुबा 10 बजे जो अस्थानी बिधायक है महसी के सुरेश्वर सिंग वो पेड़ित परिजनों को ले करके अपने बहराईच के आवाज से सीधा लखनोग लिए निकल गए है मेरी मुलाकात भी विधायक से हुई थी उन्होंने कहा कि मुख्यमंतरी से मिल लेंगे फिर बातचीत करेंगे बताएंगे कि मुख्यमंतरी पीडित परिजनों की बीच पिया बातचीत हुई हाला कि साड़े बारा बजे पहुचने का उनको टाइम दिया गया था वो वहाँ पर लखनव पहुच चुके होंगे चुकि यह समय भी साड़े बारा का होई गया यही एक समय है उसके बाद हो सकता है आधा घंटा परिवार आवास के अंदर रहे वहाँ पर बात चीत होगी प 37 चर्रे उसके सिरीर में प्रवेς है साथ ही चाकूओ के धार है मार पीट के भी निसान है इस तरह कि जो रिपोर्ट है वो पुष्ट माटम होने के बाद आई है और साथ ही पूरा परिवार जो है वो किसी मांग नहीं कर रहा है कि बहुत ही गरीब परिवार है और दो महिने पहले उसकी साधी हुई थी, 22 साल की उम्र थी, राम गोपाल मिस्रा की, तो परिवार इसमें आवाख है, कल से ही उसका बुरा हाल है, आवाज भी नहीं ठीक से निकल रही, रात में भी मैं कल गया था, उसके पीडित के पिता से बात चीत किया, तब भी मैंने कहा गया, एक आरूपी पकड़ा गया है, बाकी सब फरार है, पुलिस यहाँ पर चप्पे चप्पे पर लगी है, आज की इस्तिती सामानने है, यहाँ पर दस कंपनी काम कर रही है, पी एसी की, दो आरेफ यहां मवजूद है, लाईउ यहां मवजूद है, तमाम बड़े अधि रागवेंद्र कितनी देर में यह मुलाकात होनी है, क्या कुछ आपके पास जानकारी है, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे, लेकिन जिस तरीके से वो तस्वीरे सामने आई थी, बहराईच की उसने करी सवाल खड़े कर दिये थे, कि आकिर कौन वो लोग है जो इस तरीक आपको महराज गिंज की सडकों पर और सडकों के किनारे अगल पगल जतने भी बाइक शोरूम, अस्पताल या फर दुकाने थी, वहाँ पर आपको नजर आ रहे होंगे, दरसल महराज गंज के इस मेन बाजार से ठीक पहले जो हीरो का शोरूम था, उस पूरे बाइक शोरू तो आप देखेगा, इस हीरो एजनसी के फ्रंट व्यू के जरीया आप समझ सकते हैं कि इस एजनसी के बाहर पूरी तरह से जितने इसके ग्लोशाइन बोर्ड थे और इसका जो शट्रिंग का था, ये सब कुछ जो है, वो आपको हवाले कर दिया गया और आप देख सकते हैं जो है, वो जलकर राक हो गया, आप देखेगा तकरीबन इस शोरूम के अंदर 50 बाइके जो हैं, वो इस वक्त खड़ी हुई थी और इन 50 बाइकों को आग के हवाले कर दिया गया, और अगर आप देख सकते हैं, कल दोपहर में यहाँ पर आग लगाए गय थी और अभी भी इस शोरूम से धुआ जो है, वो आपको निकलता हुआ दिखाई दे रहा होगा, यानि कि यह पूरा बाइक का शोरूम जलकर राक हो चुका है, और यह बाइके जो हैं, वो पूरी तरह से जो नई बाइके शोरूम में खड़ी थी, वो बाइके अब कबार में तबदील हो च शे बाइके, यानि कि तकरीबन 35 से 40 बाइके इस शोरूम के अंदर मौजूद थी, जब शोरूम में आग लगाए गई तो इन सभी बाइकों को भी आग के हवाले कर दिया गया, और अस शोरूम का जतना भी यह आप देख सकते हैं, जो कागस था, यानि कि शोरूम में जतने हालात क्या रहे होंगे, उस वक्त यहां के तस्वीरे क्या कुछ रही होंगी, फिलहाल बहराईच के महराज गंज में अब कोशिश यही है कि जल से दल शांती बहाली की जाए, डियम का ये कहना भी था कि इस पूरे मामले में एक लोग की जो है, वो मौत हुई है, दूसरा दुकानों को आग के हवाले किया गया, उन सभी दुकानों को कल जो है, वो हर मुमकिन कोशिश यही थी कि कितनी जादा से जादा जो है, वो आगजनी की जा सके, फिलहाल पुलस ने अब तक 30 से जादा लोगों को हिरासत मिलिया है, और एक शक्स की जिसके हत्या कर दी गई उस हत्या के मामले में दस लोगों के खिलाब जो है, वो फाई यार दर्श की गई है, जिनमें छे नामजद हैं, जबकि चार लोग जो है, वो अगयात है, फिलहाल इन तस्विरों को देखकर आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि कल महाल क्या रहा होगा, इस बहराईश के मह मुश्रा और रिपब्लिक भारत महराज गंज, तो जहां पर बाइक जली वहां से ग्राउंड रिपोर्ट आप वैभव की देख रहे थे लेकिन कल बहराईश के महाराज गंज में भयांकर हिंसा हुई, जिसके बाद वहां पर क्या हालात आज है, आप देखे रिपोर्ट को कल के बाद आज की इस्थिति आप देखिए ग्राउंड जीरो की महराज गंज बजार से एक किलो मिटर पहले कबडियन का पुर्वा गाउं है, जहां पर धरजन भर मकान और दुकानों में आजजनी की खबर देखी गई थी, आप देखिए कि एक घर के अंदर का यह हाल है, कि एक ट्रेक्टर, दो ट्रेक्टर और एक बलोरों कि तीन गाड़ कर और तैन यहां पर खड़ हूई है, आप देखिए कि एक ट्रेक्टर जो पूरी तरह Все जल चुका है, आप देखिए किया इस्तिति पूरी तरह से जलगो ऑस्ट कर जल गया है, थीजित आप दूसरा जो के देखिए मोटर साइकल है और दो लुग साइब जने हो रही थी और ये अंदर घर भी यह पर फिर लोग साइद अपनी जान बचागी कहीं और चले गए हैं लेकिन यहां परिवार रखता है देखिया नाज रखा है परिवार है बकरियां है यह बकरी विबंधी हुई है ऐसे में अगर यह आग और भड़कती तो काफ़ी नुकसान हो सकता था लेकिन साइद सुरच्छित पर इस तरह से पुर्शियों को भी तोड़ दिया गया है यह खंड खंड इसको कर दिया गया है एक गाड़ी और यहां पर खड़ी है लेकिन वह गाड़ी अभी बच गई है लेकिन इस घर के अंदर काफी कुछ नुकसान हो गया है और इस ट्रक में भी आगे सीशा तोड़ ही दिया गया है तो ऐसे करके जो हालात से कल जो बेकाबू भीड आई थी जिनके अंदर आक्रोस यह था कि जो राम गोपाल मिस्रा है जिसकी दुर्गावी सर्जन के दौरान जिसकी हत्या कर दी गई थी उसके आक्रोस में जो भीड सड़कों पे उत्री तो पुलिस को रोक में ले लिया एक तरफ सव का अंतिम संस्कार भी हो गया दूसरी तरफ भीड को भी कर्जे में कर लिया गया और आज की जो इस्तिती आज की स्तिती सामान है